साथियों, अगर आपने भी बिहार बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम 2024 दिया था लेकिन किसी कारणवश से आपका फर्स्ट कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट या सेकंड कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट में नाम नहीं आया तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। साथियों, आज जो है एलएनयू की ओर से बीएड में एडमिशन के लिए थर्ड काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होने वाली है और आज जो है 3rd merit list जारी होगी, तो इसमें आपको कॉलेज मिलने की संभावनाएँ अधिक होगी। आपकी संभावना अधिक क्यों होगी, इसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं और थर्ड काउंसलिंग से संबंधित जो भी प्रोसेस होने वाला है पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। साथ ही किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली है, किस यूनिवर्सिटी के अंदर कितनी सीटें खाली है, इसकी भी बात हम लोग इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं और अभी कुल कितना सीट खाली है, इन सब की जानकारी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। साथियों, जैसा आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि बीएड में यानी कि रिक्त दस हज़ार तीन सौ चालीस सीटों के लिए आज जारी होगी तीसरी सूची। यानी आपको पता है कि बीएड में एडमिशन के लिए कुछ कितना सीट है, तो सैंतीस हज़ार तीन सौ सीट है। उसमें आप देखेंगे तो अभी भी जो सीटें खाली है वह दस हज़ार तीन सौ चालीस सीटें अभी भी आपकी खाली है, जो कि आपके थर्ड काउंसलिंग के लिए होने वाली है। देख सकते हैं कि सीटी 2024 दो वर्षीय बीएड एवं शिक्षा शास्त्री में पहले चरण के बाद रिक्त बचे सीटों पर दूसरे चरण की नामांकन प्रक्रिया 27 अगस्त को समाप्त हो गई। इसमें रिक्त बचे अठारह हज़ार तीन सौ अड़तालीस सीटों के विरुद्ध कुल आठ हज़ार एक सौ इक्यासी अभ्यर्थियों ने नामांकन लिया है। इस प्रकार प्रथम एवं द्वितीय चरणों को मिलाकर कुल छब्बीस हज़ार नौ सौ साठ सीटों पर नामांकन हो चुका है, जो कुल सीट यानी सैंतीस हज़ार तीन सौ का बहत्तर दशमलव दो आठ परसेंट है। कुल दस हज़ार तीन सौ चालीस रिक्त सीटों के लिए तीस अगस्त से एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, यानी कि आज कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट जारी होगा और कल से एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता ने कहा कि अब बचे हुए दस हज़ार तीन सौ चालीस सीटों पर नामांकन के लिए दिनांक उनतीस अगस्त को तीसरे चरण की सूची जारी की जाएगी। अभ्यर्थी W W W dot Bihar C T B A dot L N U dot in पर लॉगिन करके आवंटित महाविद्यालय को स्वीकार कर दिनांक 30 अगस्त से लेकर 6 सितंबर तक तीन हज़ार रुपये अंश के रूप में जमा करने होंगे। यानी कि आज अगर आपको कॉलेज मिल जाता है तो आपको करना क्या होगा, आज के बाद यानी कि कल से लेकर 6 सितंबर तक आप तीन हज़ार रुपये पेमेंट कर सकते हैं। मैं आपको याद याद दिला दूं कि जल्दबाजी में कोई भी कदम आपको उठाना नहीं है। जैसे आपको कॉलेज मिलेगा आपको कल पेमेंट नहीं करना है, आप एक दो दिन वेट भी कर सकते हैं क्योंकि आपके पास जो समय है वह छः सितंबर का है। छः सितंबर से पहले पहले आप पेमेंट कर सकते हैं। अब देखेंगे छः सितंबर तक पेमेंट करेंगे और सात सितंबर तक आप अपना एडमिशन लेंगे। अब मान लीजिए तीस से अगस्त को अगर आप पेमेंट करते हैं तो आप चाहें तो आप तीस को भी जा सकते हैं, इकतीस को भी जा सकते हैं एडमिशन के लिए, एक सितंबर को भी जा सकते हैं, यानी कि सात सितंबर से पहले हर हाल में आपको एडमिशन ले लेना होगा। आगे देखिए तीस अगस्त से सात सितंबर तक आवंटित महाविद्यालय में पेपर सत्यापन के बाद नामांकन ले सकेंगे। आपको पेपर वेरिफिकेशन कराना होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और वहाँ पे जाके आपका एडमिशन हो जाएगा। अगर कोई परेशानी होती है तो हेल्पलाइन नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। हालांकि यह हेल्पलाइन नंबर सिर्फ कहने के लिए होता है, आप कॉल लगाएंगे तो इस पर अधिकतर बार लगता नहीं है, और ईमेल का तो खैर रिप्लाई ही नहीं आता है, तो उसका बात ही छोड़िए। आगे कि किस यूनिवर्सिटी में कितना नामांकन हुआ है, जैसे पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में चार हज़ार सात सौ उनतीस हुआ है, यानी इकहत्तर परसेंट यहाँ पर एडमिशन हो चुका है। अभी भी आप देख सकते हैं तो उनतीस परसेंट सीटें खाली है। बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर की बात करें तो यहाँ पर तिहत्तर परसेंट हुआ है, यहाँ पर सत्ताईस परसेंट सीटें खाली है। मगध यूनिवर्सिटी की बात करें तो चार हज़ार चार सौ अड़तीस हुआ है, यानी कि तिहत्तर दशमलव नौ सात परसेंट हुआ है, यानी कि छब्बीस परसेंट के अप्रॉक्स यहाँ भी खाली है। एलन की बात करें तो दो हज़ार छः सौ छियालीस एडमिशन हुआ है, जो कि सत्तर परसेंट हुआ है, और अभी भी देखेंगे तो तीस परसेंट के आसपास इसमें भी खाली है। आर्यभट्ट ज्ञान यूनिवर्सिटी की बात करें जो पटना में है दो हज़ार दो सौ सत्ताईस है, इसमें चौहत्तर परसेंट एडमिशन हुआ है, ठीक है। इसमें भी देखेंगे तो पच्चीस परसेंट के समथिंग यहाँ पे मतलब खाली है सीटें। पटना यूनिवर्सिटी में देखेंगे तो दो सौ चौबीस सीटें हैं, जिसमें चौरासी परसेंट एडमिशन हुआ है, ठीक है। तो बाकी सारे यूनिवर्सिटी में देखेंगे तो अभी भी तीस परसेंट की सीटें खाली है, ऐसा नहीं कि सीटों की संख्या अभी कम है। यहाँ पे भी देख सकते हैं कि सेकेंड लिस्ट के बाद बी आर ए बी में कॉलेजों में तिहत्तर परसेंट जो है सीटें जो है भरी है। तो यहाँ पे आज आपका 3rd merit list जारी होने वाला है। अब आपको सावधानी क्या बरतनी है, जैसे आपका मेरिट लिस्ट आएगा बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको कुछ चीज़ें समझने की ज़रूरत है जो हम आपको अपने वीडियो के माध्यम से समझाएंगे या अपने ग्रुप के माध्यम से समझाएंगे। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यानी कि जो आपको गलती नहीं करनी है उसके बारे में बताएंगे कि जब आपको कॉलेज मिल जाएगा तो कौन कौन सी गलती आपको नहीं करनी है, इन सब चीज़ों के बारे में हम बताएंगे। तो ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी हम अपडेट देते रहेंगे और वीडियो के माध्यम से भी आपको समझाते रहेंगे। उसके बाद जो है आप पेमेंट कीजिएगा तीन हज़ार रुपये, क्योंकि एक बार अगर आप तीन हज़ार रुपये पेमेंट कर देते हैं तो वो आपका नॉन रिफंडेबल होता है, यानी कि वो पैसा आपका रिफंड नहीं होता। इसलिए सोच समझ के ही आपको कॉलेज का विकल्प चूज करना है कि आपको जो कॉलेज मिला है वो कॉलेज अच्छा है कि नहीं, उसका फ़ी क्या है, मतलब उन कॉलेज के बारे में तमाम जानकारी आपको पहले एकत्रित कर लेनी है, उसके बाद ही आपको आगे की प्रोसेस को पूरा करना है। अब जिनका भी कम नंबर वाले हैं परेशान बिल्कुल ना हो, क्योंकि सीटें भर नहीं रही है। फर्स्ट काउंसलिंग और सेकंड काउंसलिंग के तहत सीटें जो है नहीं भर पाई है, इसलिए आपकी कटअप में काफ़ी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। जो आपका कटअप है वो काफ़ी आपका नीचे चला आएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। लेकिन आपको बता दें कि हर कॉलेज का जो कटअप होगा वो आपका अलग अलग होगा। किसी कॉलेज का साठ चला जाएगा, किसी कॉलेज का पचास होगा, किसी कॉलेज का पैंतालीस होगा, किसी कॉलेज का पचपन होगा, ऐसे आपको देखने को मिलेगा। लेकिन कटअप जो है इस पर भी काफ़ी कम आपकी जाएगी, इस बात का भी ध्यान रखना है। तो जो लोग भी बचे हुए हैं उम्मीद करते हैं कि 3rd merit list में उनका नाम जो है आ जाए, उनका एडमिशन जो है 3rd merit list के तहत उनका हो जाएगा। जिनको फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज मिला था, सेकंड काउंसलिंग में कॉलेज मिला था, लेकिन वे एडमिशन नहीं लिए हैं, तो अभी उनके लिए कोई भी ऑप्शन नहीं है। बस आपको थोड़ा सा इंतजार करना है। जैसे स्पॉट काउंसलिंग शुरू होगी, अगर थर्ड काउंसलिंग में भी सीटें नहीं भरती है तो स्पॉट काउंसलिंग होगी, तो स्पॉट काउंसलिंग में ही आपको मौका मिल सकता है, उससे पहले आपको मौका नहीं मिल सकता है। जो रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए थे, काउंसलिंग नहीं करा पाए थे, एग्जाम तो दिए थे, रिजल्ट आया था लेकिन काउंसलिंग नहीं करा पाए थे, उनको भी स्पॉट काउंसलिंग का इंतजार करना होगा, क्योंकि आपको जो भी मौका मिलेगा वहीं पर मिल सकता है, यहाँ पर आपको कोई भी मौका नहीं मिलने वाला है। तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, सेकंड मेरिट लिस्ट में अगर आपको कोई कॉलेज मिला है तो फिर आपको थर्ड मेरिट लिस्ट में कोई भी कॉलेज नहीं मिलेगा, भले ही आपने उसमें एडमिशन नहीं लिया हो, फिर भी आपको थर्ड काउंसलिंग में जो आज आने वाला है उसमें आपको कॉलेज नहीं मिलेगा। आज कितने बजे आएगा थोड़ा सा इसके ऊपर भी बात करते हैं। आज दोपहर बारह बजे तक, यानी बारह बजे से ग्यारह बजे के बाद इसकी काउंटडाउन शुरू हो जाती है, बारह बजे तक या एक बजे तक, उससे पहले पहले आपको यह मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगी। जैसे आएगी हम अपने वीडियो के माध्यम से आप सभी को अपडेट कर देंगे, इसलिए हमारे चैनल को भी देखते रहिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही शेयर कीजिएगा और ग्रुप में रहिएगा ताकि हम आपको इन्फॉर्मेशन जो है जल्दी प्रोवाइड कर सकें। टेलीग्राम चैनल का लिंक हम आपको दे देते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और WhatsApp ग्रुप का लिंक भी दे देते हैं। आप टेलीग्राम पर अगर सर्च करना चाहते हैं तो Techstudy बीएड सर्च कीजिएगा, जैसे हमने लिखा है वहाँ से हमारा चैनल आ जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोपहर में आपकी 3rd merit list के साथ। धन्यवाद।